Good morning everyone, welcome to my channel exam store. Exam store channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड, आज हम लोग बात करने वाले हैं UPSSSC PET को लेकर, साथ में लेखपाल भर्ती के बारे में भी बात करने वाले हैं। तो फ्रेंड, बहुत सारे कैंडिडेट जो हैं बेसब्री से जो है लेखपाल भर्ती परीक्षा को इंतज़ार कर रहे हैं कि कब इसका फॉर्म आएगा और मैं इस फॉर्म को अप्लाई करूंगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जितने भी कैंडिडेट लेखपाल भर्ती के यानी आवेदन करना चाहते हैं वो दो डॉक्यूमेंट्स जो है सबसे पहले रेडी कर ले, ताकि जैसे ही आए पीटी की तरह दोबारा लेट ना हो जाए। इसलिए मैं पहले ही आपको बता देना चाहता हूं कि वो दो डॉक्यूमेंट्स जो है उसको आप लोग बनवा के रख लीजिए, ताकि जैसे ही फॉर्म आए आप उसको सबमिट कर सकें। तो फ्रेंड, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं UPSSSC PET को लेकर, साथ में लेखपाल भर्ती के बारे में भी बात करने वाले हैं। जैसा कि आप लोग को पता होगा कि 26 जून को जो है ट्विटर कैंपेन भी चलाया गया था बहुत सारे स्टूडेंट के द्वारा कि पीईटी के रजिस्ट्रेशन डेट को आगे बढ़ाया जाए। अभी लगभग 9 या 10 लाख बच्चे ऐसे हैं जो पीईटी में रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं ताकि वो लोग भी फॉर्म को सबमिट कर पाएँ। लेकिन अब देखिए 28 जून को फिर जो है लखनऊ में स्थित आयोग के कार्यालय में भी घेराव करने वाले हैं, तो उसके बारे में भी हम लोग बात करने वाले हैं। तो गाइज, आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने भी अदर चैनलों की तरह चैनल को सब्सक्राइब और लाइक के बारे में नहीं बोला, तो सब्सक्राइब और लाइक के बारे में मैं नहीं बोलता हूं भाई। अगर वीडियो पसंद आएगा तो आप ज़रूर सब्सक्राइब और लाइक करेंगे, बाकी उसके बाद तो भुइयाँ के खेत में जा ही रहा है। वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट स्टार्टेड। तो फ्रेंड, यहाँ पे पहले मैं आपको लेखपाल भर्ती के बारे में बता दूं कि बहुत सारे कैंडिडेट लगातार मुझसे लेखपाल भर्ती के बारे में पूछ रहे थे। तो मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि यूपी में लेखपाल की भर्तियों का जल्दी ऐलान किया जा सकता है। UPSSSC lekhpal के हजारों पदों पर भर्तियां कर सकता है। अब यहाँ से देख सकते हैं UPSSSC Uttar Pradesh subordinate service selection commission. अगर आप भी लेखपाल बनना चाहते हैं तो इसके लिए तैयारी भी कर रहे हैं तो आपके लिए खुशखबरी बता दें कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग UPSSSC जल्दी लगभग बयासी सौ लेखपाल के खाली पदों को भरने के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रण की तारीखों का ऐलान कर सकता है। इसके अंतर्गत सात हज़ार उन्नीस लेखपाल, एक हज़ार तिहत्तर राजस्व निरीक्षक और तिरपन वरिष्ठ सहायक और एक सौ चार कनिष्ठ सहायक के पदों के लिए भर्ती निकाली जा सकती है। काफ़ी लंबे समय से यूपी लेखपाल भर्ती 2021 को लेकर संशय की स्थिति बनी हुई है, जिसके लिए उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा जल्द से जल्द भर्ती कराने के हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं। एक मीडिया रिपोर्ट की माने तो अनुमान है कि यूपी राजस्व परिषद विभाग में लेखपाल के कुल तीस हज़ार आठ सौ सैंतीस पद, जिनमें चौबीस हज़ार पद भरे हैं, जबकि शेष पड़े खाली पदों को भरने के लिए यूपी राजस्व विभाग ने अब कमर कस ली है और आने वाले समय में सभी पदों को भरा जाएगा, जिसमें चकबंदी और राजस्व लेखपाल के दोनों पद दोनों के लिए भर्ती कराई जाएंगी। अधिक जानकारी के लिए आप UPSSSC के जो ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। इसके अलावा आपको मैंने बताया भी था कि Examstore चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं।
अब यहाँ पे कौन कौन से सर्टिफिकेट है उसके बारे में मैं आपको बता दूँ। अगर आप यूपी लेखपाल भर्ती का इंतज़ार कर रहे हैं तो आपको बता दें कि जल्द ही बड़ी संख्या में भर्तियां होंगी, जिसमें आवेदन के लिए उम्मीदवार के पास कंप्यूटर में ट्रिपल सी सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे ट्रिपल सी सर्टिफिकेट के बारे में अनिवार्य कर दिया गया है। तो जो लोग कैंडिडेट अभी तक ट्रिपल सी नहीं किए हैं वो लोग कर सकते हैं, क्योंकि हर महीने इसका जो है फॉर्म आता रहता है। लगभग 590 के आसपास का इसका फॉर्म आता है। साथ ही इस भर्ती प्रक्रिया में वे कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकेंगे जिन्हें पीईटी पास किया होगा और उनके पास सर्टिफिकेट होगा। तो यहाँ पे देखिए पीईटी का भी एक झंझट आपको दिख रहा होगा कि जितने भी कैंडिडेट पीईटी का फॉर्म नहीं भर पाए वो लोग पहले ही इससे बाहर हो गए और साथ में ट्रिपल सी वाले भी। तो ये जो दो डॉक्यूमेंट्स हैं आपको पास होना चाहिए, तभी आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल होंगे। पहला तो ट्रिपल सी सर्टिफिकेट होना चाहिए, साथ में पीटी आपको क्वालिफाई होना चाहिए। यहाँ पे डायरेक्ट लिखा है कि जिन्होंने पीटी पास किया होगा वही इस फॉर्म को जो है उनके पास उसका सर्टिफिकेट भी होगा, ठीक है। तो गाइज इसमें यही, अब चलिए मैं आपको डायरेक्ट पीटी के लिए बताता हूँ। तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं ये Examstore का ट्विटर हैंडल है और मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कि लगातार ट्विटर के माध्यम से भी स्टूडेंट कैसे जो है यहाँ पे धरना दे रहे थे। ये देखिए मैंने यहाँ पे ओपन किया UPSSSC PET date extended और इस पे लेटेस्ट सेशन में मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आदरणीय मुख्यमंत्री जी आपसे विनम्र निवेदन है कि UPSSSC PET रजिस्ट पेट रजिस्ट्रेशन की डेट बढ़ाने की कृपा कीजिए। हम जैसे लाखों विद्यार्थी एक सप्ताह तक लगातार प्रयास के बावजूद भी सर्वर की समस्या के चलते फॉर्म अप्लाई नहीं कर सके। और मैं यहाँ पे आपको कुछ फ़ोटोज़ दिखाता हूँ जिसको आप देख के कहेंगे कि हाँ बहुत सारे स्टूडेंट जो इस प्रॉब्लम को झेल रहे हैं। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ देख सकते हैं आपकी लगातार न्यूज़पेपर के, ये देखिए लखनऊ चलो 28 जून 2021 को यहाँ पे UPSSSC PET की आवेदन तिथि बढ़वाने हेतु आयोग का घेराव। यहाँ पे पब्लिक पार्लियामेंट पंकज पांडे जी के द्वारा पीटी नामांकन तिथि बढ़ाने की मांग ये न्यूज़पेपर के माध्यम से भी यहाँ बताया गया था 26 तारीख को। और यहाँ पे देखिए ये भी बताया गया है कि वह बड़ी संख्या में लखनऊ स्थित आयोग के कार्यालय पर 28 जून को पहुंचकर घेराव भी करेंगे। तो कुछ इस तरीके से लगातार स्टूडेंट जो अपनी बात मनवाने की कर रहे हैं ताकि पेट की रजिस्ट्रेशन डेट को आगे बढ़ाया जा सके। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।